अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल, जय हिंद। दोस्तों, फिर से मैं आपको आज एक वीडियो लेके आया हूँ। अब वीडियो लाने का मतलब कोई और भी है कि जिसके बच्चे नहीं होते हों, संतान नहीं होते हों, तो वो इस वीडियो पे बने रहेंगे तो मैं आपको दिखाऊंगा भी कि बच्चे कैसे होते हैं, ना होने के बाद भी जो डॉक्टर जवाब दे देते हैं। और आपको मैं आज तरीका भी बताऊंगा लाइव, आप घर बैठे भी करके संतान प्राप्ति कर सकते हैं, बच्चे का उपाय घर बैठे कर सकते हैं। तो इससे पहले कि मैं आपको बच्चे होने का उपाय बताऊं, संतान होने का उपाय बताऊं, आइए एक बच्चा जो आपके सामने दिख रहा है, इनके पास पैसे नहीं थे, ये डॉक्टर के पास नहीं जा सकते थे और कुछ भी गए थे तो डॉक्टर साहब ने बहुत ज़्यादा तिकड़म इनको बता दिया था जो खर्चे करने के लायक ये नहीं थे। मेरे पास में ये आए थे, जो आप बच्चा गोद में आज देख रहे हैं इनका, वही इनसे इन्हीं से पूछते हैं कि ये बच्चा इनको कितने साल बाद हुआ है। पहले तो आप अपना नाम बताओ जी, इसको पास में करो, नाम बोलो अपना।
रूबी नाम है।
रूबी खातून, पूरा पूरा बोलो, कहाँ के रहने वाली हो आप?
जी। माखी गांव है, उन्नाव जिला के पास।
माखी गांव, उन्नाव जिला, यूपी के रहने वाले हो। थोड़ा तेज बोलो, इसको पास में रखो। तो ये बच्चा आपकी गोद में है, कितने महीने का है अभी?
चौथे महीने का है।
चार महीना हो चुका है। कितने साल बाद हुआ?
छः साल बाद।
छह साल बाद हुआ। मतलब अब आप बच्चे लेके खुश हो?
जी, खूब बहुत खुश है।
तो ये जो बच्चे के लिए हमने मेहनत किया, आपको दिया तावीज के जरिए से कोई सामान पूजा के नाम पे कोई पैसे मांगा गया?
नहीं।
किसी भी बहाने से पैसे लिया गया?
नहीं, पैसे नहीं मांगते।
अच्छा, तुम तो आके मिठाई भी बांटे थे, है ना? तो दोस्तों, मैंने इसकी मिठाई नहीं दिखा पाया था, मैं कोशिश करूंगा अगले बच्चों की मिठाई आपको दिखाऊं।
जी। <laughs>
तो मैं इससे पहले कि आपको उपाय बताऊं, ये देख लो, ये वही बच्चा है जो आप इनकी गोद में देख रहे हैं। तो नौ साल बाद इसका क्या नाम रखे हो अब आप?
सूबी।
सूबी। सूबी बानो, सूबी खातून, कुछ भी बोल दिया करो, है ना?
अच्छा।
तो अब तुम खुश हो?
जी, बहुत खुश हैं।
तो दोस्तों, जैसे देख रहे हैं, मैं दो मिनट और आपका लूंगा। जैसा आपने थंबनेल देखा था बच्चे का, मैं इसी तरीके से वीडियो दिखा रहा हूं। और आपको मैं भी आज ये भी उपाय बताऊंगा कि फ्री का टोटका है, बिना पैसे का, बिना खर्चे का। जैसे आपने देखा है कि इनका एक भी रुपया खर्चे नहीं लगा है, ऐसे हुआ है। तो आप भी घर बैठे उसका समाधान कर सकते हैं। और आपको लगता है कि नहीं हो रहा है तो आप भी एड्रेस पे जो लास्ट के वीडियो में आपको दिया जाएगा वहां पे आप पहुंच सकते हैं। आइए महतारी से भी एक बार बात करते हैं, देखते हैं ये महतारी भी बार बार आते हैं, क्यों आते हैं मेरे पास में। अब इनको दे दो आप। महतारी, सबसे पहले आप अपना नाम बताओ।
सविता दत्ता।
सविता दत्ता। आप कितने दिन से मेरे पास में आ रहे हो?
मैं दो साल से आपके पास आ रही हूँ।
दो साल से आ रहे हो। क्यों आ रहे हो?
मेरा मकान लोन पे मेरा पति ने बेच दिया था।
जी।
फिर फिर बेचने के बाद बहुत ज़्यादा लोन भरना पड़ता था तो मेरा आदमी ने सुसाइड कर लिया था। फिर मेरा मकान इंडिया बुल्स वाले ने बोला था जे तीन महीने के अंदर आपका मकान हम ले लेंगे। तो आपके मेरा देवरानी के पास से सुना जे आपके पास आने से ठीक होता है। फिर हमने आपके पास आया।
तो कुल मिला के आप मेरे पास आए तो आपका काम हो गया, दोबारा से आपको मकान
हाँ जी, चार महीना के अंदर मेरा मकान बेचा। फिर मेरा वो मकान बेच के छोटा मकान हुआ, लेकिन मकान मेरा हुआ। आपके पास आने के बाद सब काम हुआ मेरा।
दोबारा से हो गया। तो दोस्तों जैसे देख सकते हो कि सिर्फ बच्चे ही नहीं, अगर आप दुश्मन से परेशान है, गिरह कलेश से परेशान है, कोई दुश्मन आपको परेशान कर रहा है, जीने नहीं दे रहा है, या किसी कारणवश आपका काम नहीं हो रहा है, या आपको परेशानी हो रही है, तो इस दरबार में आप आ सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट आपका काम होगा। हमेशा तकरीबन हर शहर में हम यही पढ़ते हैं, ना सूरत देखी जाती है ना सीरत देखी जाती है, इस दरबार में आने वाले की नीयत देखी जाती है। जैसे दोस्तों आपने देखा कि हर काम होता है बशर्ते नीयत साफ हो। और जो मैंने अभी बच्चा दिखाया है, एक पीछे भी है सामने, अपना नाम बताओ जी, क्या है तुम्हारा, उनको देना माइक। नाम बताओ, क्या नाम है,
खुशबू।
जोर से बोलो।
खुशबू।
खुशबू नाम है। अभी तुम्हारे बच्चा पेट में कितने दिन का है?
सात महीने।
सात महीने का हो गया। दोस्तों जैसा आपने देखा है, मैं प्रूफ के तौर पर आपको दिखाना चाहता हूँ। आगे ये बच्चा मेहमान जब आएगा तो हम इसका भी वीडियो आपके पास लेके आएंगे। और एक मरतबा आपको ऐसा न लगे जितने भी लेडीज से दिख रही हैं, थोड़ा सा बाहर भी दिखाओ इनको, ये सब बच्चे वाली हैं जो तकरीबन 10 साल, 9 साल, 12 साल, 15 साल हो गए हैं, जिसको कभी डॉक्टर जवाब नहीं दे दिए थे, पैसे नहीं थे जो अपना इलाज करा सकते, यहाँ फ्री ऑफ कास्ट इनका काम होता है, ठीक है। और आप इसके अलावा भी कोई सा काम करा सकते हैं। अब आइए मैं आपको बताता हूँ, आपको लगता है कि आपको संतान नहीं हो रहा, आपको बच्चे नहीं हो रहे हैं, हम डॉक्टर के पास जा जा के थक गए हैं, पैसे नहीं है कि इलाज करा पाएँ, तो मैं जो वीडियो देख रहे हैं मैं उनको बताना चाहता हूँ कि जिसके बच्चे नहीं हो रहे हैं, जैसे उनका पीरियड का समय जब आता है, अपने दोनों पैरों को महीना आने से पह-, एक दिन पहले से ही बाल्टी में पानी भरें, कम से कम 10 मिनट के लिए वो अपने दोनों पैर को बाल्टी में डुबा के रखें। उसके बाद में एक छोटा सा काम आपको और करना है। अनार तकरीबन हर मौसम पे मिलता है, जब तक आपका पीरियड चले डेली कंटिन्यू एक गिलास अनार का जूस पिएंगे तो पहला महीना नहीं तो दूसरा महीना, दूसरा महीना नहीं तो तीसरा महीना, ये मैं गारंटी देता हूँ आपका भी बच्चा रुक जाएगा और आपको भी संतान प्राप्ति होगी, आपके भी घर में खुशी होगी। इसके बाद में अगर लगता है कि इतना करके भी हमें फायदा नहीं है, तो ये जो आप सामने देख रहे हैं स्क्रीन पे आपका मेरा पोस्टर बैनर चल रहा है जिसमें एड्रेस दिया गया है। आप यहां पर पहुंचकर फ्री ऑफ कॉस्ट इलाज करा सकते हैं। और तकरीबन मैं हर वीडियो में कहता हूं कि अप्रैल के महीने पर अपना नंबर देने वाला हूं। अगर आपको नंबर चाहिए तो वीडियो देखिए, नीचे कमेंट कीजिए। अगले वीडियो में इंशाल्लाह मैं अपना फ़ोन नंबर दूंगा जो मैं खुद ही स्वयं आपसे बात करूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता हो सकता है कि ये वीडियो आपके परिवार का हो, आपके मोहल्ले वाले के काम आ जाए, आपके रिश्तेदार का काम आ जाए, तो दूसरे तक पहुंचाएं ताकि कोई संतान से महरूम ना रह जाए। अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल, जय हिंद।